नमस्कार, Dilli Talks में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ सविता भारती। आज हमारे साथ मौजूद हैं मशहूर समाज सेवी देवेश गुप्ता जी। नमस्कार सर।
नमस्कार, जय श्री राम, भारत माता की जय।
सर, rahulgandhi द्वारा भी भारत जोड़ो यात्रा चालू थी, जो कि फिलहाल ब्रेक पर है। तो सर, आपको क्या लगता है, जो ये यात्रा चालू थी अभी, जो ब्रेक पर चल रही है फिलहाल, वो जनवरी से फिर से शुरू होने वाली है। तो सर, आपको क्या लगता है कि ये जो यात्रा है, इससे rahulgandhi को जनता का समर्थन मिलेगा या नहीं मिलेगा?
ऐसा है, मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा, इन्होंने नाम दिया भारत जोड़ो यात्रा। मैं तो खूब देख, खूब समझा, सोचने की कोशिश करी कि भारत टूटा हुआ कहाँ से है, जो जिसको जोड़ने की बात कह रहे हैं। भारत तो जुड़ा हुआ है, और ये अपने आप ही बार बार स्टेटमेंट अपने में दे रहे हैं कि भारत तो जुड़ा हुआ है ही। ये लगभग 2800 किलोमीटर की यात्रा कर चुके हैं। इन्होंने जोड़ने के लिए क्या काम करा, मेरे को समझ में नहीं आ रहा। हाँ, मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि कांग्रेस को भारत से जोड़ो, इसका नाम होना चाहिए कांग्रेस को भारत से जोड़ो। और वो वाकई में आदमी जनता के बीच में जाएगा, पैदल चलेगा, उनसे घुलेगा मिलेगा, तो कहीं ना कहीं उसको भी सीखने को बहुत कुछ मिलता है और उसकी भी एक इमेज एनहेंस होती है। बेसिकली ये कांग्रेस की इमेज एनहेंसमेंट यात्रा है, लोगों को समझने की यात्रा है। और राहुल जी, मैं ऐसा समझता हूँ इसमें कुछ ना कुछ सीख रहे होंगे, समझ रहे होंगे। जनता जो इकट्ठी हो रही है, बड़े नेता हैं, गांधी परिवार से हैं, इनकी एक अपनी इमेज है। कोई क्या उसको पॉजिटिव रूप में ले चाहे नेगेटिव रूप में ले, इमेज तो है ना इनकी। तो जनता इकट्ठी होगी होगी, उनको भी कुछ समझने का मौका मिलेगा कि कांग्रेस क्या है क्या नहीं है। और जब इस तरह की लंबी यात्रा होती है तो कौतूहलवश बहुत लोग आते ही हैं और बहुत लोग जुड़ते भी हैं, कुछ दिल से जुड़ते हैं, कुछ दिखाने के लिए जुड़ते हैं। तो इनकी यात्रा में अच्छे अच्छे लोग जुड़ भी रहे हैं, आ भी रहे हैं। अब इसका इफेक्ट क्या होगा ये तो यात्रा पूरी होने पर ही पता लगेगी हमको कि लोग वो ये फोटो में टर्न कितनी होती है। जैसे रा-, जैसे आडवाणी जी ने राम यात्रा का निकाला था, अब ये कितनी वोटों में टर्न होगी वो इसके ऊपर डिपेंड करता है। पर बीच बीच में ये कुछ ना कुछ कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स दे देते हैं जो इनको उनसे बचना चाहिए अगर इसकी इफेक्टिवनेस इनको और बढ़ानी है तो। बहुत अच्छा प्रयत्न है, मैं ये कहूँगा कि निकल रहे हैं, जनता से मिल रहे हैं। आदमी जब लोगों से मिलता है, समझता है, तो कहीं ना कहीं उसका इम्पैक्ट अपने ऊपर आता है, आदमी को सीखने का मिलता है। और मैं तो यही चाहूँगा कि हाँ ये भी आए। जो रीजनल पार्टीज़ होती हैं, उससे बढ़िया है कि दो नेशनल लेवल की पार्टियाँ दोनों आपस में करें, जनता को भी एक ऑल्टरनेट मिलता है, विपक्ष मजबूत होता है। नहीं तो अभी आज की तारीख में क्या हो रहा है छोटे छोटे रीजनल पार्टीज़ अपने रीजनल गेन्स के कारण ही नेशनल पार्टीज़ को अपने हिसाब से चलाती हैं। अब जहाँ से आप देख लो महाराष्ट्र में क्या हो रहा है, पहले शरद पवार जी थे, अब शिंदे साहब बन गए हैंगे चीफ मिनिस्टर। चालीस चालीस एम एल एस के कारण। तो बस इससे ज़्यादा मैं क्या बोलूँ, आप सब समझ ही गए मैं क्या कहना चाहता हूँ।
Audio Jungle.